बारह तारीख को Pakistan, Islamic country, Islamic Republic of Pakistan, जो कि बना है इस्लाम के प्रिंसिपल्स पे, जो कि बना है इसी मानसिकता पे कि आ, एक मुस्लिम उम्मा को हम इकट्ठा रखेंगे दुनिया भर में, आ, एक एग्जाम्पल पेश करेंगे कि पवित्र धरती है और सारे मुसलमानों के लिए धरती है, मुसलमान यहाँ सुरक्षित रहेंगे, मुसलमानों का देश अगर कुछ होना चाहिए उनके धर्म के आधार पे, उनके मज़हब के आधार पे, तो pakistan है एक आइडल कंट्री। pakistan की अगर हिस्ट्री जाने तो बहुत पुरानी नहीं तो कुछ समय पहले ही उन लोगों ने अहमदिया मुस्लिमों को कानून में संशोधन करके उन्हें ये डिक्लेयर कर दिया कि वो मुसलमान ही नहीं है। अब उसी से लिंक्ड हमारे यहाँ के कुछ मुसलमान तड़पड़ाए हुए थे जो कि खुद ही शायद डिस्क्रिमिनेट करते होंगे अहमदियाओं के साथ। तो उन्हें ये दिक्कत थी कि हम लोगों ने सी ए ए में उन्हें अहमदियाओं को क्यों नहीं इंक्लूड किया, वो भी तो रिलीजियस माइनॉरिटी है। पाखंड का लेवल देखिए, आपको यहाँ मैं सारा पाखंड एक्सपोज करके एक ही प्लेटफॉर्म पर रख दूंगा। अगर आप एग्री करते हैं तो अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे शेयर जरूर करिएगा, चाहे वीडियो डाउनलोड करके चाहे लिंक के थ्रू, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। खैर मुद्दे पे आते हैं, बने रहिएगा। तो अहमदियों को इन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन में लिख के, अब ऐसे देखा जाए तो अहमदिया भी कुरान को मानते हैं, शिया भी कुरान को मानते हैं, सुन्नी भी कुरान को मानते हैं, और ऐसे बहत्तर फ़िरके हमारे यहाँ सिर्फ भारत, bharat में रहते हैं। मतलब दुनिया में और कहीं आपको ये बहत्तर फ़िरके नहीं मिलेंगे इस्लाम को मानने वाले मुसलमान जो पाए जाते हैं, लेकिन इंडिया में पाए जाएंगे। पर इंडिया को एलिगेशन लगाया जाता है कि हमारे यहाँ का सेकुलरिज्म ख़त्म हो रहा है, मेजॉरिटी हिंदुत्व और हिंदू राष्ट्र पे आ रही है। खैर उसकी भी डेफिनेशन अलग है। तो इनको लगता है ऐसा कि हम एंटी मुस्लिम कंट्री बनते जा रहे हैं, लेकिन तब भी हमने बहत्तर फ़िरकों को बसाया हुआ बिना किसी आपत्ति के। अच्छा, और सी एन आर सी आने के बाद भी एक को भी नहीं निकाला। अच्छा, डर था इनको कि पूरी पॉपुलेशन ही ख़त्म कर देंगे हम लोग, इनके वोटिंग राइट्स ही ख़त्म कर देंगे, पर ऐसा अभी तक तो कुछ नहीं हुआ। ओके, तो यहीं पाखंड एक्सपोज हुआ थोड़ा सा, अभी बहुत बाकी है। दूसरी चीज़ ये भी इनका पाखंड है कि एक तरफ इतने बड़े, मतलब कि जो ऑलरेडी मुसलमान हैं, जो ऑलरेडी इस्लाम को मानते हैं, जो ऑलरेडी कुरान को मानते हैं, जो ऑलरेडी प्रॉफिट मोहम्मद को मानते हैं, उनको कह रहे हो कि तुम नहीं हो, तुम छोड़ दो, तुम नहीं हो। जो बिल्कुल इस्लाम, कुरान, मोहम्मद इन सब में कोई रुचि नहीं रखता है, उनको आप ज़बरदस्ती उठाते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये pakistan है और ये इस्लामिक प्रिंसिपल्स पे बना हुआ देश है।
और यहाँ हमें इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम इंटॉलरेंट हो रहे हैं, और दूसरा इल्ज़ाम, सबसे पाखंडियों वाला इल्ज़ाम, कि हमारे यहाँ भेदभाव किया जाता है कास्ट के बेसिस पे। हम नहीं कहते कि तुम हिंदू नहीं हो, हर दलित को भी हम ये कहते हैं कि तुम हमसे ज़्यादा बड़े हिंदू हो। आप सबको पता है कि पूरी दुनिया में Shia world versus Sunni world, मतलब कि शियाओं का अपना अलग मार चलती है सुन्नियों से और सुन्नी शिया चलता रहता है। ये ये अरब वर्ल्ड और इस्लामिक वर्ल्ड कहते हैं, इनकी आपस में ही मार होती है, पूरी दुनिया जानती है इस बात के लिए। लेकिन ये इल्ज़ाम लगाते हैं काफिरों पे, यहूदियों पे, मतलब यहूदी भी काफिर हुए लेकिन हिंदुओं पे और यहूदियों पे इल्ज़ाम लगाते हैं। तो ये तो हो गई पास्ट की बात, बहुत ज़्यादा पास्ट नहीं था। आप अगर डिटेल में सर्च करेंगे तो आपको एक एक चीज़ मिलेगी गूगल पे डेट के साथ। अब आते हैं यहाँ जो बारह तारीख को हुआ, बारह सितंबर को हुआ, हज़ारों की तादाद में कहा जा रहा है बीस तीस हज़ार थे। मार्च निकलती है, काफिर काफिर shia kafir ये सब कहा जाता है शियाओं को, और आ, उनको नॉन मुस्लिम डिक्लेयर करने की बातें, उनको ये कहा जाता है कि आ, तुम हमारे मोहम्मद के बारे में कुछ नहीं कह सकते, उन मतलब छोड़ दो। लिटरली काफिर का यही मतलब होता है कि डिसबिलीवर, नॉन मुस्लिम, आ, हर वो चीज़ जो मतलब आ, इस्लाम के अगेंस्ट हो, कुरान के अगेंस्ट हो। लेकिन क्या ये बात शिया एक्सेप्ट करने वाले हैं? अगर आप झटके में उनको ये बोल देंगे, और आप कौन होते हैं, मुझे कोई सुन्नी देख रहा है, सुन्नी मुसलमान, ये मुझे बताए कि आप कौन होते हैं ये डिक्लेयर करने वाले कि जो कुछ दिन पहले तक, बारह तारीख से पहले तक इन जनरल दुनिया की नज़रों में और जैसे कुछ हुआ ही ना हो अगर मान के चलें, तो वो भी मुसलमान ही था, वो भी कुरान को मानता है, आज भी इस्लाम को मानता है, मोहम्मद साहब को मानता है, सब कुछ। तो आप कौन होते हैं सबको ये चुन चुन के बताने वाले कि पहले अहमदिया मुसलमान नहीं है, फिर शिया मुसलमान नहीं है, तो आप कौन है? आपको किसने टैग दिया मुसलमान होने का? कुरान की किस आयत में लिखा है कि सिर्फ सुन्नी ही मुसलमान है या अरब वर्ल्ड वाले ही मुसलमान है और शिया नहीं है, अहमदिया नहीं है? किसने कहा? और अगर ऐसा है, और अगर ऐसा है तो आपकी पचास परसेंट से ज़्यादा आबादी एक बार में ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि आपने कैसे बताऊं कि bharat के सारे मुसलमान तो कन्वर्टेड हैं, थे तो पहले हिंदू ही, तो क्वालिटी के मुसलमान तो हुए नहीं, ऑफिशियल मुसलमान तो हुए नहीं, तो ये तो आपकी लिस्ट में आने नहीं चाहिए, चाहे शिया हो चाहे सुन्नी, चाहे अहमदिया हो चाहे बरेलवी, जो आने नहीं चाहिए। तो दुनिया में जो आपकी आबादी सबसे ज़्यादा बढ़ी हुई है दबा के, बिल्कुल जो लिमिट होती है ना, आपने उस लिमिट तक कत्लेआम किए हैं, तलवार के ज़ोर पे कन्वर्जन किया है फोर्सफुली, चाहे लालच दे के, तो ऑफिशियल मुसलमान सिर्फ बचे रह जाएंगे, शायद वो सुन्नी ही है और बाकी सब नॉन मुस्लिम्स।
तो या तो ये डिक्लेयर कर दीजिए और कुरान की वो आयतें दिखा दीजिए जहाँ लिखा हुआ है, और अगर ऐसा नहीं है तो ये करना बंद कर दो अपना पाखंड। और स्पेसिफिकली अगर कोई pakistan में देख रहा है और मुझसे एग्री करता है तो कमेंट बताए और शेयर करे दुनिया भर में। और ऐसी हरकतें करने के बाद, ऐसी हरकतें करने के बाद ये क्यों कहा जाता है Islam is religious, religion of peace, tolerant, acceptance? क्यों? तो खारिज हो गया ना सिरे से। आप मुसलमान होकर एक मुसलमान को टॉलरेट नहीं कर सकते, आप कहते हैं कि तुम मुसलमान ही नहीं हो। दूसरे एक हाथ से आप मुसलमानों को कह रहे हैं कि आप मुसलमान नहीं हो, दूसरी तरफ से आप हिंदुओं को या किसी भी और नॉन मुस्लिम को कहते हैं कि तुम कन्वर्ट हो जाओ। कहते नहीं है, मतलब कर देते हैं, कन्वर्ट करते हैं। सबसे ज़्यादा pakistan में देखा जा रहा है ये। तो कन्वर्जन बंद करो ना यार, इतनी तुम्हें क्वालिटी की चिंता है तो कि कौन असली मुसलमान है, कौन नकली मुसलमान है, कौन मुसलमान है, कौन नहीं मुसलमान है। कन्वर्जन बंद कर दो, दुनिया सुख से जिएगी आपके कन्वर्जन के बिना। किसी को नहीं एक्सेप्ट करना। और जो ऑलरेडी कर चुके हैं, जो ऑलरेडी पैदा हैं, जो जो शिया हैं, जो अहमदिया हैं, उनको आप काफिर बोलते हो, उनको आप निकालना चाहते हो, उनको आप मुसलमान नहीं मानते। तो भी सोच रहा हूँ कि हम तो चूतिया थे जो आ, इस्लाम के नाम पे, आ, कुरान के नाम पे जिहाद करते थे, आतंकवाद फैलाते थे कि हम तो सब उम्मा वाले हैं, एक ही हैं। हमने मतलब सबसे बड़ी गलती की, बेवकूफ़ बनते रहे। हम तो मुसलमान भी नहीं थे और इस्लाम के नाम पे ये सब करते आए आज तक। बहुत शॉकिंग चीज़ है ये। खैर कोई सुन नहीं देख रहा तो मुझे बताए कि तुम कौन होते हो किसी को ये डिक्लेयर करने वाले कि कौन मुसलमान है कौन नहीं है, पहली चीज़। और अगर ऐसा है, सच में फ़र्क है, सच में सिर्फ सुन्नी ही मुसलमान है, तो जितनों को कन्वर्ट किया है एक कलेक्टिव रेजोल्यूशन निकालो और कहो कि आज से आप लोग मुसलमान नहीं हैं, मुक्त हैं। आधी पॉपुलेशन यूँ ख़त्म हो जाएगी इस्लामिक वर्ल्ड की और नब्बे परसेंट समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि जब समाज में मुसलमान कम होंगे तो आतंकवाद कम होगा। पोलैंड ने साफ कहा कि हम रेफ्यूजीज़ लेंगे लेकिन स्पेसिफिकली मुस्लिम्स को नहीं लेंगे, और शायद इसीलिए हमारी जनता ने हमें चुना है और इसलिए हमारे देश में आतंकवाद नहीं है, बॉम्ब ब्लास्ट नहीं होते, कि हम मुस्लिम्स को एज अ रिफ्यूजी नहीं लेते।
We don't want any illegal migration in Poland. This is what we promised. This is why our government was elected. And not even one Muslim illegal migrant will come to Poland, ever. First of all, I'm talking about the uh, terrorist attacks uh, committed by radical Islamists. I, I couldn't hear very uh, strong words from imams who would condemn this kind of attacks. That's number one. Rapes in Sweden, hidden for 13 months. I'm talking about the uh, youth festival where girls were raped by illegal Muslim uh, migration uh, immigrants, uh, and that was, that was obviously hidden.
But you're saying, you're saying it has nothing to do with Muslims, but then you're saying Muslims are terrorists and Muslims are rapists, right?
Germany colony, where people were raped as well, and that was hidden.
Right. Okay, but you, again, you're saying it has nothing to do with Muslims, but Muslims are, are rapists and terrorists.
Of course not. Of course not. But, but these cases, but these, it's true, it's true, but these cases are Committed by illegal Muslim migration, which was proven by, by the police in Sweden, in Germany, in France, in many other countries.
Right. Okay. If, okay, if I had to give you an example then, okay, certainly.
समझे? ये उनके स्टेटमेंट है पोलैंड के एमपी के। तो कुछ तो बात है ना। आज के लिए इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करेगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।